Hi everyone, welcome to my channel easy knitting classes. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों की डिमांड पर, आप लोगों की रिक्वेस्ट पर मैं काफ़ी सारे कैप लेकर आती रहती हूँ। आप लोगों को कैप देखना बहुत पसंद है। तो आज एक और कैप लेकर आई हूँ मैं, थोड़ा सा डिफरेंट है, मंकी कैप है। जनरली मैं नॉर्मल कैप शेयर करती हूँ, ये बच्चों के लिए है, जो बच्चे कैप नहीं लगाते उनके लिए मैंने ये कैप बनाया है। तो इस बार आप अगर इस तरह से कैप बनाएंगे तो आपके बच्चे भी कैप लगाएंगे, ठीक है। तो बहुत अच्छा होता है। प्लस इसमें एक चीज़ और देखिएगा, आप इसकी जो लेंथ है नेक की, मैं बता देती हूँ आपको, मैंने तो थोड़ी सी ज़्यादा रखी है, ये देखिए छः सवा छः इंच के आसपास। और अगर आप चाहें तो इसको साढ़े तीन या चार इंच रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन जिस इसकी जो नेक है इसको हम थोड़ा जितना लंबा रखते हैं तो वो नेक वार्मर का काम करती है, ठीक है। बच्चों के स्वेटर में अंदर दबा देते तो बच्चे जो है निकाल नहीं पाते हैं इसको। तो यहाँ पे मैंने ये फॉरहेड के लिए बनाया है। दो कलर कॉम्बिनेशन मैंने यहाँ पे लिए हैं, आपको जो भी कलर समझ में आया वो ले सकते हैं। आप इसको सिंगल कलर से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। बहुत ही अच्छे तरीके से आगे मैंने वीडियो में स्टेप बाय स्टेप समझाया है कि इसको आप किस तरह से बना सकते हैं। अगर ऊन की बात कर लेते हैं तो देखिए ऊन इसमें जो है, कुछ लोग कहते हैं कि आप बताते नहीं हो कि ऊन कितनी लगती है, लेकिन मेरे हर वीडियो में मैं बताती हूँ, प्लस मैं रिटर्न भी देती हूँ कि ऊन कितनी लगती है इसमें। फोर्टी टू ग्राम ऊन में ये बनके कंप्लीट हो गया है। आगे पीछे दोनों तरफ से एक तरह से यहाँ पे ये सिलाई आती है। अगर आप इसको सर्कुलर नीडल में बनाएंगे तो ये सिलाई भी नहीं आएगी इसमें। मैं लेकिन मैंने इसमें बेसिक तरीका बताया है क्योंकि हर किसी के पास सर्कुलर नीडल नहीं होती हैं सिलाइयाँ। तो इसमें मैंने दस नंबर की सिलाइयाँ यूज की हैं, चालीस वो बयालीस ग्राम ऊन में ये बनके कंप्लीट हो गया है। और मेरे ख्याल से अभी मेरा बच्चा जैसे तीन तीन साल के करीबन है तो उनको बहुत अच्छे से आती है। और इवन मुझे लगता है कि ये नेक्स्ट ईयर भी उनको बनेगा, तो चार साल के बच्चे को ये बहुत आराम से बन जाएगी। और सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ये वाला साइज जो है ना, आप ये वाला साइज एक साल से लेकर चार साल तक के बच्चे को आप बना सकते हैं। क्योंकि देखिए इतना होता है एक साल के बच्चे का, मान लीजिए, तो ये ऐसे आ जाएगा, बच्चा थोड़ा बड़ा है तो ऐसे स्ट्रेच हो जाएगा, बच्चा और बड़ा है तो ये ऐसे स्ट्रेच हो जाएगा, क्योंकि ये ये रिब वाला पैटर्न यूज किया है मैंने, स्ट्रेचेबिलिटी वाला। तो एक साल से लेके चार साल तक के बच्चे को ये बहुत आराम से आ जाएगी, साढ़े चार साल तक के बच्चे को भी आ जाएगी, ठीक है। तो चलिए फिर इसका वीडियो देख लेते हैं कि इसको हम किस तरह से बनाएंगे। इस कैप को बनाने के लिए मैं यहाँ पे ये ये वाले दो कलर यूज कर रही हूँ, क्रीम और ये ब्लू, स्काई ब्लू कलर है, डार्क दिख रहा है, वैसे ये काफी लाइट कलर है। और दस नंबर की यहाँ पे सिलाइयाँ यूज करूंगी। तो सबसे इसका काम हम बाद में करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्रीम कलर की वूल से वर्क करना है। तो उसके लिए सबसे पहले देखिए दस नंबर की ये सिलाइयाँ ले लेंगे और इसके पास इसके ऊपर हम फंदे डालेंगे इस तरह से, देखिएगा ऐसे, ये देखिए एक मिनट, ब्लर हो रहा है, हाँ ठीक है। इसको हम एक फंदा बनाएंगे और जब हम इसको ऐसे करके दूसरा जब फंदा डालेंगे तो यहाँ पे एक नॉट लग जाएगी। ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस तरह से टोटल 86 स्टिचेस यानी कि छप-, छियासी फंदे मैं इसमें डाल लूँगी। अब देखिए मैंने यहाँ पे ये टोटल 86 फंदे डाल दिए हैं सिलाई पे। अब मैं यहाँ पे अपनी रॉन्ग साइड आ जाती हूँ और ये मेरी फर्स्ट रो है रॉन्ग साइड से। तो यहाँ पे देखिए मैं पहला दो उल्टे दो सीधे का बनाएंगे हम यहाँ पे डिज़ाइन पैटर्न। तो पहला फंदा मैं उल्टा बनाऊंगी और दूसरा फंदा भी मैं इस तरह से उल्टा बनाऊंगी, ठीक है। धागा पीछे ले जाऊंगी, उसके बाद दो फंदे मैं यहाँ पे सीधे बनाऊंगी। मैं इसको थोड़ा सा क्लियर कर देती हूँ। यस, देखिए दो फंदे मैं सीधे बनाऊंगी। देखिए पहला फंदा सीधा, दूसरा फंदा भी सीधा। धागा अपनी तरफ लाऊंगी और दो फंदे में इस तरह से उल्टे बनाऊंगी। धागा पीछे ले जाऊंगी, इस तरह से दो फंदे सीधे बनाऊंगी। तो पूरी सिलाई में मैं अब यही करती हुई जाऊंगी, दो फंदे उल्टे दो फंदे सीधे, ठीक है। देखिए दो फंदे सीधे, अब धागा अपनी तरफ लाके दो फंदे उल्टे बनाऊंगी। देखिए इस तरह से वन और दूसरा भी उल्टा, धागा पीछे ले जाऊंगी, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। इसी तरह से मैं सभी फंदों को बना के कंप्लीट कर लूँगी, पूरी लाइन बना के कंप्लीट कर लूँगी। देखिए लास्ट में आ गए बनाते बनाते, तो यहाँ पे लास्ट में दो फंदे देखिए उल्टे और ये देखिए दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, ठीक है। अब हम आ जाएंगे फ्रंट साइड से। अब देखिए यहाँ पे दो फंदे उल्टे आए हैं ना, तो फ्रंट साइड पे अब जब हम दूसरी साइड आएंगे तो ये दो फंदे हमारे पास सीधे आएंगे, जस्ट अपोजिट फंदे होते हैं। देख रहे हैं आप, देख के ही पता चल जाएगा आपको, ये दो फंदे हमारे पास सीधे आएंगे। ये देखिए, तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और दूसरा फंदा भी हम सीधा बनाएंगे, क्योंकि दो सीधे दो उल्टे हैं ना, इसलिए। अब ये देखिए आपको अलग से दिख रहा है, ये गांठ सी जो बनी हुई है ये वाली, तो ये दो फंदे उल्टे बनाएंगे हम। देखिए वन, दूसरा भी उल्टा, टू, धागा पीछे, फिर देखिए दो सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, वन टू, धागा पीछे, दो सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, वन टू, धागा पीछे दो सीधे, वन टू। अब देखिएगा आप यहाँ पे ये कैसा आ रहा है बनके, देखिए इस तरह से ये बनके आ रहा है, देख रहे हैं, ये उल्टे पे उल्टे सीधे पे सीधे। तो यही दो लाइंस जो मैंने आपको बताई हैं, यही हमें रिपीट करते हुए जाना है और करीबन चार से पाँच इंच हमें बना लेना है, ठीक है। वो मैं अपने अपने बच्चों के हिसाब से बनाना है, क्योंकि ये मंकी कैप बताने जा रही हूँ तो गले से लेकर आ, आपकी जहाँ तक फेस या चिन आएगी वहाँ तक आपने ये बनाना है। तो आपके बच्चे का जितना साइज हो, जितने इंचेस का, आप उतना इसको बना सकते हैं। तो देखिए पहले मैं आप यहाँ पे इसकी जो भी डिज़ायर लेंथ जितनी भी आएगी उसको बना के कंप्लीट कर लेती हूँ और फिर उसके बाद बताती हूँ कि ये मैंने कितना बनाया है। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको इतना बना के कंप्लीट कर लिया है, ठीक है, नीचे का एरिया। अब मैं इसका नाप के दिखा देती हूँ मैंने इसको इंचेस में कितना बनाया है। देखिए सवा छः इंच के आसपास मैंने ये बनाया है, ठीक है। एक चीज़ बताती हूँ मैं आपको कि ये जो एरिया है गर्दन से नीचे का एरिया है, तो इसको आप उतना ही बनाएंगे जितने आपके बच्चे का मेजरमेंट कर लें उस हिसाब से बनाएं, ठीक है। किसी का छः, किसी हर किसी के गर्दन का जो साइज होता है वो चेंज होता है। तो मैंने ये सवा छः इंच के आसपास बनाया है। आप छः इंच भी बना सकते हैं, साढ़े छः इंच भी बना सकते हैं। आपको ये नीचे का एरिया आपके अकॉर्डिंग है कितना बड़ा आप चाहते हैं, ठीक है। बाद हमारे पास जितने भी फंदे हैं 86 स्टिचेस, इनको हमें तीन पार्ट में डिवाइड करना है, ठीक है। अब करना क्या है, देखिए 86 तीन भाग में डिवाइड नहीं होंगे एकदम से क्लियर, तो हमें पता है कैसे करना है। बीच का जो एरिया मैं फंदे बंद करूंगी उसमें आएंगे 34, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एक लाइन से सेट बन जाएगा। 34 हम बीच में रख लेंगे तो इधर 26 और इधर 26 आ जाएगा, ठीक है। तो 34 फंदे बीच में हम बंद करेंगे। तो यहाँ पे मैं थर्टी सॉरी ट्वेंटी सिक्स फंदे पहले यहाँ से यहाँ तक बोल लेती हूँ, दो उल्टे दो सीधे। यहाँ पे ये 26 फंदे बना लिए। अब देखिए किस तरह से घटाना है हमें। धागा पीछे ले जाएंगे, इस तरह से दो फंदे सीधे बनाएंगे और इसके ऊपर से इसे निकाल देंगे। फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, इसे निकाल देंगे। फिर नेक्स्ट देखिए सीधा बनाएंगे, इसके ऊपर से निकाल देंगे। और सभी फंदों को लूज लूज ही बंद करेंगे, ज़्यादा टाइट बंद नहीं करेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से।
इस तरह से क्लिक करके सभी फंदों को, सॉरी थर्टी फोर स्टिचेस को हम बंद कर लेंगे। ये देखिए देखिए यहाँ पे मेरी ये हो गए पच्चीस और एक और मैं बनाऊंगी, देखिए छब्बीस। ये यहाँ पे मेरे छब्बीस फंदे रह गए। देखिए दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस और एक ही छब्बीस, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने थर्टी फोर स्टिचेस ये पूरे घटा लिए, ये देखिएगा इस तरह से। अब यहाँ पे बाकी के फंदे दो उल्टे दो सीधे जैसे हमने बनाने थे वैसे ही हम बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब देखिएगा, अब इस साइड आ जाएंगे तो ये जो फंदे हैं पहले हम यहाँ से यहाँ तक बनाएंगे, जैसे भी बना रहे थे दो उल्टे दो सीधे के, पहले यहाँ तक बनाती हूँ। ये देखिए, अब देखिए क्या करना है, ध्यान दीजिएगा इस चीज़ पे। जितने फंदे हमने यहाँ पे घटाए थे, हमने यहाँ पे थर्टी फोर फंदे घटाए हैं, तो थर्टी फोर फंदे हम यहाँ पे बढ़ा लेंगे। देखिए किस तरह से, इस तरह से देखिए one two three four five six, ऐसे ही पूरे थर्टी फोर फंदे डालेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे ये थर्टी फोर फंदे डाल लिए। अब देखिए क्या करना है, ये इसी तरह से रहेंगे। और एक चीज़ और देखिएगा कि अगर आप जैसे कोई बड़ा साइज बना रहे हैं अडल्ट साइज, तो आपको क्या करना है, इस सिलाई पे फंदे नहीं डालने, फिर आपको दो सिलाई अलग अलग बुननी है, इधर अलग और इधर अलग अलग, दो दो सिलाई बुन लीजिए या चार चार, थो-, थोड़ा सा बना के फिर फंदे डालिएगा, ठीक है। अब देखिए यहीं से हम धागा पीछे करके ये दो फंदे इस तरह से देखिए सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, बाकी फंदे जो है यहाँ तक इसको इस, इस जगह तक बुन लेंगे। ये देखिए अब घूम जाएंगे। अब यहाँ से पूरा, पूरी सिलाई दो उल्टे दो सीधे की बनाएंगे। पहले देखिए यहाँ तक, यहाँ तक बनाएंगे, ठीक है। फिर दिखाएंगे आपको कि कैसे बनानी है। और देखिए यहाँ तक आ गए ये दो उल्टे। अब देखिए ये जो फंदा हमने डाले थे, अब वो फंदे हमें संभाल के बुनने हैं यहाँ से, धागा पीछे। अब ये देखिए यहाँ पे हम बनाएंगे दो सीधे। बस ये एक रो है जो आपको बहुत सावधानी से बनानी है। देखिए वन, बहुत आराम से बनानी है क्योंकि ये सिलाई थोड़ी सी मुश्किल होती है। देखिए टू, फंदा नहीं फटना चाहिए, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। देखिए वन, कोशिश कीजिए नुकीली सिलाइयाँ लीजिएगा तो आसानी से निकल जाते हैं फंदे। देखिए इस तरह से दो उल्टे दो सीधे बनाएंगे यहाँ तक पूरे। देखिए इतना बुनते हुए मैं यहाँ पे आ गई। ये देखिए, ठीक है। अब पूरा यहाँ तक बना लीजिए, दो सीधे दो उल्टे। अब देखिएगा दो सीधे। अब देखिए अब जैसे हमने नीचे बनाया था सेम वैसे ही दो सीधे दो उल्टे बनाते हुए जाएंगे। और यहाँ से करीबन मैं एक डेढ़ इंच की पट्टी जितना बना लूँगी, ठीक है। अभी मैं बताती हूँ आपको। देखिए दो उल्टे दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे। ठीक है, तो अब ऐसे ही बनाते हुए जाना है आपने। अब देखिए यहाँ पे ये देखिएगा, एक मिनट मैं आपको थोड़ा सा, हाँ ये जो एरिया है ये यहाँ से लेके देखिए यहाँ पे, यहाँ से करीबन एक या डेढ़ इंच की पट्टी मैं बना लूँगी, मतलब इतना ऊंचा बना लूँगी इसको। फिर यहाँ पे हम कलर चेंज करेंगे। यहाँ से मैं मान लीजिए एक इंच, एक इंच या डेढ़ इंच बना लूँगी इसको, इतना, ठीक है। ये दो उल्टे दो सीधे बनाते हुए फिर मैं यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करूँगी डिज़ाइन। देखिएगा मैंने यहाँ पे ये इतना बना के कंप्लीट कर लिया है जो कि माथे पर आएगा, है ना, तो ये बॉर्डर की तरह से हो जाएगा, ये माथे पे आएगा। तो इसको करीबन मैंने देखिए डेढ़ इंच बना लिया है। अब इसके बाद क्या करना है ये देखिएगा, इसके बाद देखिए मैं सादा बनाऊंगी इसको, सिंपल, दो उल्टे दो सीधे नहीं बनाऊंगी। अब एक फंदा स्लिप करूंगी और दूसरा फंदा भी इस तरह से सीधा बनाऊंगी। बाकी सभी जितने भी फंदे हैं मैं अब बाकी सभी सीधे बनाऊंगी इस तरह से। देखिए पूरी रो, पूरी सिलाई सभी फंदे सिलाई पे सीधे बना लूंगी इसी तरह से। देखिए पूरी रो मैंने सीधी बना ली। अब रॉन्ग साइड से पूरी रो मैं उल्टी बनाऊंगी, ठीक है। पहला फंदा स्लिप करूंगी और उसके बाद मैं पहला स्लिप किया, सभी फंदों को उल्टा उल्टा बनाऊंगी। अब हम दो उल्टे दो सीधे नहीं बनाएंगे यहाँ से, ठीक है। अब बस एक तरफ से फ्रंट साइड से सीधा और रॉन्ग साइड से उल्टा, यही बनाएंगे अब हम। तो ये दूसरी सिलाई है मेरी, सेम ऐसी दो सिलाइयाँ मैं और बना लूंगी, सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी, यानी कि टोटल चार सिलाइयाँ मैं बना लूंगी। अब ये देखिए मैंने यहाँ पे ये चार सिलाइयाँ बना के कर ली हैं कंप्लीट, ठीक है। यहाँ पे देखिए इस तरह से ये आया है, ठीक है, इधर से सीधी इधर से उल्टी। अब मैं यहाँ पे दूसरा कलर लगाऊंगी, ये वाला कलर, तो चार सिलाइयाँ बनाऊंगी अब मैं इस कलर से। अब आगे बस जस्ट इतना ही सिंपल सिंपल बनाते हुए जाना है, जितनी हमारी लेंथ हमें रखनी है उसके अकॉर्डिंग। ये देखिएगा इस धागे को इधर कर लेंगे, बस सीधा बनाते हुए जाना है इसमें। तो चार सिलाइयाँ मैं इस ब्लू कलर से बनाऊंगी और चार क्रीम कलर से, बस इतना ही करना है इसमें अभी। उसके बाद फिर मैं आपको आगे बताऊंगी। ये देखिए इस तरह से ठीक है, इस सिलाई को सीधे बनाऊँगी, फिर उल्टे, तो चार सिलाइयाँ मैं इस कलर से बनाऊँगी, फिर चार सिलाइयाँ क्रीम कलर से, फिर चार ब्लू से। तो जब तक मेरी ये लेंथ कंप्लीट नहीं हो, हो जाती, करीबन चार इंच साढ़े चार इंच के आसपास बनाऊँगी मैं, तब तक मैं इसको ऐसे ही बनाऊँगी। यहाँ पे मैंने ये फ्रंट साइड से सीधा, रॉन्ग साइड से उल्टा बनाते हुए और चार चार सिलाई मैंने कलर चेंज करते हुए इतना बना के कंप्लीट कर लिया है। चार सिलाई क्रीम कलर की, फिर ब्लू, फिर क्रीम, फिर ब्लू, फिर इस तरह से मैंने इसको इतना चार स्टेप ब्लू की आ गई हैं, तो इतना मैंने कम बना के, सॉरी तीन स्टेप आ गई हैं, कंप्लीट कर लिया। अब आगे देखिए हम इसकी करेंगे डिक्रीजिंग, तो वो देखेंगे किस तरह से करेंगे। अब देखिए डिक्रीजिंग करने के लिए मैं यहाँ पे छः फंदों से स्टार्ट करूँगी। तो यहाँ पे मैं अपना कलर चेंज करूँगी पहले तो, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास क्रीम कलर है, चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई, तो मैं ब्लू कलर से फर्स्ट रो बनाऊँगी। एक फंदा मैंने बन स्लिप किया मान लीजिए। अब यहाँ पे देखिए वन, ये एज स्टिच है, टू, छः फंदे बनाऊंगी मैं एज स्टिच छोड़ के, दो, चार, पाँच और एक ये छः, ठीक है। इसके बाद फंदों को मैं दो का एक करूंगी। देखिएगा किस तरह से करेंगे। ये जो दो फंदे दिख रहे हैं इनको दो का एक कर देंगे, ठीक है। फिर पाँच छः फंदे, one two three four five six, again दो का एक। तो इस पूरी रो में हम यही करते हुए जाएंगे। छः फंदे सीधे बनाएंगे, one two three four five six और दो का एक। इसी तरह से हम पूरी रो कंप्लीट करेंगे। फाइव, वो सॉरी सिक्स और ये लास्ट में दो का एक। अब देखो रॉन्ग साइड से आ गए। रॉन्ग साइड से क्या करना है ये हमेशा ध्यान रखिएगा। इस बार बता रही हूँ, दोबारा बार बार नहीं बताऊंगी, वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। हर बार हम जब सीधी साइड से फंदे घटाते हुए आएंगे, फिर जब उल्टी साइड आएंगे तो हर बार सभी फंदों को पहला फंदा स्लिप करके उल्टा बनाना है, ठीक है। सभी फंदों को उल्टा बनाना है इस तरह से हर फंदे को और रो को कंप्लीट करना है। देखिए फ्रंट साइड से आ गए। अब देखिए क्या करेंगे, वन स्लिप करेंगे फंदा। देखिए वन टू थ्री फोर और ये फाइव। पिछली बार छः फंदे बनाए थे सीधे, अब पांच बनाएंगे, ठीक है।
और दो का एक करेंगे। अब देखो यहाँ पे दो का एक करेंगे। अब फिर से पांच सीधे बनाएंगे, one two three four five, again दो का एक, फिर पांच सीधे बनाएंगे। अब देखिए इसी तरह से पांच सीधे फिर दो का एक करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। उल्टी साइड से पूरा उल्टा बना लेंगे। देखिए उल्टी साइड से बना लिया। अब आ गए हम फ्रंट साइड्स, ठीक है। तो अब देखिए बार बार हमें यही करते जाना है। पहले छः फंदे बनाए हमने सीधी साइड से, फिर दो का एक किया, फिर पांच फंदे बनाए, फिर दो का एक किया, ठीक है। फिर अब हम क्या करेंगे देखिएगा, अब हम चार फंदे बनाएंगे। ये तो एज स्टिच हो गया। उसके बाद देखिएगा वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब दो का एक करेंगे, वन टू थ्री फोर, दो का एक। इसकी नेक्स्ट रो में तीन फंदे बनाएंगे, फिर दो का एक, फिर दो फंदे बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे, है ना। फिर एक फंदा बनाएंगे, दो का एक करेंगे। इस तरह से कंटिन्यू करते हुए जाएंगे। देखो आ गए फ्रंट साइड, ठीक है। अब हम एक स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री, दो का एक, वन टू थ्री, दो का एक। इसी तरह से करेंगे। हम देखिए फ्रंट साइड से आ गए, चार सिलाइयाँ मेरी क्रीम कलर से कंप्लीट हो गई। अब मैं फिर से चार सिलाइयाँ ब्लू से बनाऊंगी। इस तरह से एक हम बनाएंगे स्लिप एज स्टिच वाला, फिर देखिए वन टू, दो फंदे बनाएंगे और दो का एक करेंगे, दो बुनेंगे सीधे, वन टू, दो का एक। अब देखिए यहाँ पे जहाँ हम दो का एक दो का एक करते हुए आए, यहाँ पे देखिए कितनी अच्छी फली ये बनती हुई जा रही है। इसी तरह से पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे, सॉरी पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे।
अब देखो फ्रंट साइड से आ गए। अब क्या करेंगे, पहले देखिएगा एक स्लिप करेंगे, एक सीधा बुनेंगे और दो का एक करेंगे। अब ऐसे ही करते हुए जाएंगे, एक सीधा बुनेंगे और दो का एक करेंगे। अब देखिए क्या करेंगे, ये चार सिलाइयाँ हमारी ब्लू कलर से कंप्लीट हो गई हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्रीम कलर नहीं लगाएंगे क्योंकि लास्ट बस दो ही सिलाइयाँ हमें बनानी है, तो इसलिए हम इसी दो ब्लू कलर से ही दो सिलाइयाँ हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। अब हम क्रीम कलर नहीं लगाएंगे। तो देखिएगा यहाँ पे अब हर फंदे को दो, एक एज स्टिच लेके हर फंदे को दो का एक, दो का एक करते हुए जाना है। देखिए दो का एक, दो का एक, दो का एक, और उसके बाद उल्टी सिलाई उल्टी तरफ से उल्टी बना लेनी है, ठीक है। फिर हम क्या बंद कर देंगे। रॉन्ग साइड से मैंने सभी फंदों को उल्टा बना लिया। अब आ गए हम फ्रंट साइड पे। तो अब हम नहीं बनाएंगे, अब हम थोड़ा सा धागा ये देखिए थोड़ी दूरी से कट करके मैंने कट कर दिया है। अब इसकी हम स्टिचिंग करेंगे, ठीक है। तो देखिएगा इस तरह से निडल में हम ले लेंगे धागा। इसके बाद सभी फंदों को हम सुई पे ले लेंगे इस तरह से। ध्यान से लीजिएगा, सभी फंदों को एक भी फंदा रह नहीं जाना चाहिए। ये देखिए सिलाई निकाल देंगे। एक राउंड और लगाएंगे। तो पहले मैं पहले वाले राउंड को खींच के टाइट टाइट कर दूंगी।
इस तरह से और दूसरे राउंड को खींच देंगे। ये देखिएगा यहाँ पे ये कितना प्यारा शेप बन के आया है। तो इस तरह से ये हमारा मंकी कैप जो है बन के कंप्लीट हो गया है। आप देखिएगा इस तरह से। अब हम इसको यहाँ से देखिए, यहाँ से लेके पूरा इस तरह से पट्टी से पट्टी, स्ट्रिप से स्ट्रिप मिलाते हुए पूरा स्टिच कर देंगे, पूरा नीचे तक स्टिच कर देंगे यहाँ तक, ठीक है। जहाँ से ये ओपन एरिया आपको दिख रहा है ये स्टिच कर लेंगे, जैसे भी आप करना चाहो वैसे कर सकते हो। तो स्टिच करने के बाद मैं इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ आपको। स्टिचिंग लगा के पूरी यहाँ तक कंप्लीट कर ली है। अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि यहाँ पे देखिए कितना पतला है, बच्चे के शरीर में कैसे आएगा, गले में कैसे जाएगा यहाँ से, है ना। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये स्ट्रेचेबिलिटी लेके आता है। आप यहाँ पे देखिएगा कि ये कितना खूबसूरत लग रहा है फ्रंट साइड से। अब आप देखिए ये कितना स्ट्रेचेबल होता है, ये देखिएगा, ठीक है। तो मेरा बच्चा जो है तीन साल का है, उसे ये बहुत आराम से आता है और मेरे ख्याल से अभी उसको एक साल और आ जाएगा, यानी कि चार साल तक के बच्चे को ये बहुत आराम से आ जाएगा। ये जो मैंने मेजरमेंट बताया है आपको, ठीक है। तो आई होप कि आपको मेरा बताने का तरीका समझ में आया हो और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी एक वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से सबसे पहले मिल जाए। और मेरा जो दूसरा चैनल है अर्चना फैशन डिज़ाइनर, जिस पर मैं काफ़ी सारे वीडियोस बिगनर्स के लिए सीरीज शेयर करती हूँ, तो आप मेरे उस चैनल पर भी जा सकते हैं। मेकअप के makeup tutorial के शौकीन है तो आप मेकअप वाले चैनल पर जा सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो एक बार चेक कीजिएगा मेरे अदर्स चैनल को भी। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।